नमस्ते बच्चों कैसे हो घर पर आश्याही की सब सकुसल है मैं हूँ आपका हिंदी अज्यापक नईीम पाशा बच्चों मतमान समय में सरवगापी महामारी करोना के कारण हम यूटूब चानल के द्वारा अपने पाठे करम को घर पर ही सुन रहे है बच्चों आज इस सत्र में हम नमवी कक्षा की पाठे पुस्तक में तीसरा पाठ बदले अपनी सोच पाठ को पड़ेंगे इरोज मनम समीदव तरगती पाठे पुस्तक मुलोनी मूडवा पाठा मैना ट्वंटी बदले अपनी सोच पाठाने चोज़ा चलिए पाठ की पुलो बच्चों पुष्ट संख्या ग्यारह बदले अपनी सोच पाठ के आरम में दिये गए चित्र को ध्यान से देखिए क्योंकि इस चित्र को धेखकर हम तीन प्रिष्णों के उत्तर देनी चाहिए पाठमु यप आरम मुलो इच्चिन अट्वंटी चित्र पटानी चूसी मनम मूडु रकाला प्रिष्णलकु समाधनम योवलसी उन्नदी चित्र सम्बंदी पहला प्रिष्ण है चित्र में क्या-क्या दिखाई दे रहे है चित्र पटमु लो मनकू एमेमी कनपिस्तु नाई चित्र को ध्यान से देखने पर चित्र में एक लड़की दिखाई दे रही है वह चात्रा है उसके हातों में एक कुद्ता है लड़की के पीट पर एक बस्ता है एक दीवार दो बड़े पेड घास फूस आदी दिखाई दे रहे है चित्रपटान्नी स्रधगा गमनिंजी नटलैते वक बालिक कनुपिस्तुनदी आमे चेतिलो वक कुक्क पिल्ल उन्नदी आमे वीपुपै वक पुस्तकाल संचिकूड उन्नदी वक गोड रेंडु प्यद्ध चेटलु गड्डि पूसलु मदलोगनवी मनको जीव जन्तुवंके प्रती हमे कैसी भावना रखनी चाहिये जन्तुवल पटल मनम एलाँटी भावननु कलिगी उन्डवलेनु जीव जन्तुवंके प्रती हम दयाकी भावना रखनी चाहिये क्योंकि जीव जन्तुवं अपनी पीडावंको व्यक्ति नहीं कर सकती जन्तुवलनु मनम दया भावनतो चूडाली यंदुकंटे अवी मूग जीवालु कनुका चित्र संभंधी तीसरा प्रश्णु प्रकृती के समरक्षण में हम क्या योगदान दे सकते हैं प्रकृती नी कापाड़मलो मनम इंत मेरकु सहायनी अन्निंच गलमु उत्तर प्रकृती के समरक्षण के लिए हम पेड पवधे लगाना चाहिये प्लास्टिक का उपयोग ना करना चाहिये वायु प्रदूशन को कम करना चाहिये प्रकृती समरक्षण कोरकु मनम मुक्कलनु नाटानी प्लास्टिक योग्क उपयोगाननी तग्गिन चाली मर्यु मुख्यंगा वायु कालिश्यानी तग्गिन चाली यंदु कंटे उष्ट्नोग्रत फेरगडानी की वर्षालू कुरवक पोडानी की इदे खार्णम खावट्टी पाठ का उद्देश बचों पाठ करम में रखे गए हर एक पाठ के लिए कुछ न कुछ उद्देश होता है तो बदले अपनी सोच पाठ को पाठ करम में रखने का उद्देश है कि भाशन की जानकारी प्राप्त कर भाशा कला में निपुन बनना परियावर्ण समरक्षन के प्रयास करना बदले अपनी सोच पाठानी इपाठ्य पुष्थकम नंदू चेर्चुटकुगला उद्ध्येशं एमिटन्टे विद्ध्यार्धुलनू उपन्यास कळलो निपुणलनू छेवुटा परियावरणानी समरक्षिन्चे प्रयत्नानी विद्ध्यार्धुलचे छेवुटा बच्चों कुरुपया ध्यान से सुनिये बदले अपनी सोच पाठ के एक एक अनुच्छेदुको पढ़कर समझने का प्रयास करेंगे मनम पाठम लोनी वको कपेरानू चदिवी अर्धन जेशकुने रहताने चेद्धम सम्युक्त राष्ट संग में पहली बार ऐसा हुआ तेरा वर्ष की एक लड़की ने सभी को सोचने पर मजबूर कर दिया किसी के पास भी उसके सवालों का जवाब नहीं था अपने सवालों से सब को सोचने पर मजबूर करने वाली उस लड़की का नाम युगरतना स्रीवास्तव है भारत की इस लाडली पर सब को गर्व है बच्चों हम सर्व प्रथम सम्युक्त राष्ट संग के बारे में जानना चाहिए सम्युक्त राष्ट संग को अंग्रेजी में UNO United Nations Organization कहते है दूसरे विश्व युद्ध के बाद 24 अक्तूबर 1945 में अमरीका के निव्यार्क शहर में इसकी स्थापना हुई थी कई महान आशियों से इस संग की स्थापना हुई सम्युक्त राष्ट संग में कुल 193 वर्तमान सदस्य है इसका पहला सम्मेलन सैन प्रांसिस्को में हुआ था इसके वर्तमान महा सचिव एंटेनियो कुटरेस है इसमें कुल चह अधिकारी भाषाएं बोली जाती है सम्युक्त राष्ट संग के मुख्य उद्धेश है की युद्ध को रोकना मानव अधिकारों की रक्षा करना जीवन स्थर सुधारना बीमारियों की मुक्ती है तु इलाज करवाना आदी बच्चों इस सम्युक्त राष्ट संग की सभा में भारत से उपस्तित हुई तेरा वर्ष की भारत की लाडली अपने सवालों से सभा में उपस्तित सदस्यों को सोचने पर मजबूर कर दिया इस लाडली के सवालों का जवाब उनके पास नहीं था उस लड़की का नाम युकरत्न स्रीवास्तव है भारत की इस लाडली पर हम गर्व करना चाहिये पिल्ललू सम्युक्त राष्ट संग अंटे आइक्यराज्य समिती डीनिनि इंग्लीशुलों UNO United Nations Organization अंटारू रेंडव प्रपंच युद्धानंत्रम गेलिशिन देश्यालू प्रपंच स्रेयस्चु कोरकु अक्टोबर 24 पंतोमिदिवंदला 45 लो अमरीका अलोनी न्युवियार्क नगरम लो स्तापिंचितं जरिगिंदी अयक्के राज्य समित्ति लो मोत्तम 133 सभ्य धेश्यालू कलवू दीनि मोदटि समावेश्यम सैन फ्रांसिस्को लो जरिगिंदी दीनिलो आरू अधिकार भाषलू माटलाडबडुनू दीनि प्रस्तुता प्रधान कार्यदर्सी एंटीनियो कुटरेजू पिल्ललू मोदटि पैरा सारामस्यमनू विननडी इए आयक्के राज्य समितियोक्क समावेश्यमलो भारत देश्यमनून्डी हाजरैन 13 समच्राल मुद्धु बिड्ड कुन्नी प्रष्णलनू सन्दिन्चि अच्चटि सभ्भिलनू जवाबु चप्पलेनी निस्सहायुलनू चेसिन्दी आ भारत मुद्धु बिड्ड पेरू युगरत्न स्रीवास्तो ओ इबालिका भारतियु रालू अयनेंदुन मनम् गर्विन्चाली पिल्ललू न्यूईयार्कुलोनी आयक्के राजसमती प्रधान कार्यालेम इदे पिल्ललू इमे युगरत्न स्रीवास्तो आयक्के राजसमतीलो तना प्रष्णलतो महा महुलनू आलोचिम्पजेसिना भारतिया मुद्धु बिड्ड बचों दूसरे अनुच्छेद को ध्यान से देखिए सितमबर 2009 में सम्युक्त राष्ट संग में युगरत्न स्रीवास्तो ने भाषन देते हुए इस तरह कहा हिमालई पिघलता जा रहा है दुरवी भालू मरते जा रहे है हर पांच में से दो विक्तियों को पीने का साफ पानी नहीं मिलता है आज हम उन पेड़ पौधों को खोने की कगार पर हैं जो लुप्त होते जा रहे हैं प्रशान्त महासागर के पानी का स्तर बढ़ता ही जा रहा है बच्चों युगरतन स्री वास्तों ने समीक्त राशसंग में सितंबर 2009 को भाशन देते हुए इस तरह कहा कि हिमालाई पिगलता जा रहा है बच्चों इसका मतलब है कि धर्ती पर परियावर्ण प्रदूशन वायु प्रदूशन बढ़ने के कारण हिमालाई परवतों पर ढखा बर्फ पिगलने के कारण हिमालाई पिगलते जा रहे है युगरत्न स्रीवास्ताव 299 सेप्टम्बरुलो अयक्के राज्य समितिलो उपन्यासमिस्तु एमनी प्रेस्निस्तुन दन्ते हिमालयालु करगुत्तू उन्नाई कारणम् वातावरन कालुष्यम पेरगड़ंवलन उष्ट्नोग्रत पेरिगी हिमालयालापई कप्पबडिन मंचु करगड़ंवलन हिमालयालु करिगी पोत्तू नाई बच्चों युगरतना स्रीवास्तों से उठाया गया दूसरा मुद्दा यह है कि दुरुवी भालु मरते जा रहे है दुरुवी भालु एक ऐसा भालु है जो आर्केटिक महासागर और उसके आसपास के भूख शेत्र में अधिक रहते है यह दुनिया का सबसे बड़ा मामसभक्षी है एक नर्भालु का वजन लगभग तीनसो पचास से छेसो असी किलोग्राम रहता है यह अधिक तर हिम बर्फ के प्रांतों में ठंडे तापमान में ही जीवित रहते है परियावरन प्रदूशन के कारण तापमान बड़कर दुरुवी भालुओं की मुरुत्यू हो रही है युगरत्न स्रीवास्ताव अयक्के राज्य समितिलो पस्ताविंचिन रेंडव प्रस्न एमिटन्टे दुरुवा प्रांतपु एलुगुमंट्लू मननिस्तु उन्नाई कारणं वातावण कालिषम प्याक्टरेल वगवलन वायु कालिषम एरपडि तद्वार ओजोन पुर पलजबड़ुटवलन भूमिपै उष्णोगरत पेरिगी मन्चु प्रांताललो जीविंचे दुरुवपु एलुगुबंट्लू मन्चु करुगुटवलन सी तलम तगी अवी मनिस्तु नाई युगरतना स्रीवास्तों से उठाया गया तीसरा मुद्धा है कि हर पांच में से दो विक्तियों को पीने का साफ पानी नहीं मिलता है बच्चों इसका मतलब है कि इस दुनिया में 40% लोगों को साफ पानी मने पेजल नहीं मिलता है इसका कारण है कि परियावर्न प्रदूशन से तापमान बढ़कर नदियों नालों तलाबों में का पानी सूख रहा है और कारखानों का गंदापानी नदियों नालों तलाबों में बहाया जारहा है पिल्ललू युगरत्न स्रीवास्तवचे प्रस्ताविंच बढ़िना मूडवा प्रष्ण इस भूमिपै प्रति ऐधुरीलों इद्धरिकी त्रागडानिकी मंचिनीरू लविंचुट लेदू कारणं वातावरन कालुष्यम प्रविंपै प्लाश्टिक वस्तूल विनियोगम प्रिगी अवी नेललों विलीनं कालेकपोवटा प्याक्टरेला मुरिकी नीरू नदुलू कालुवलू चिरुवुललों प्रवैहिंप चेईउटा युगरतना स्त्रीवास्तों से उठाया गया चौथा मुद्धा है कि आज हम पेड़ पवधों को खोने की कगार पर है जो लुप्त होते जा रहे है बचों इसका मतलब है कि परियावरण प्रदोशन के कारण तापमान बढ़कर कम वर्षा हो रही है इस कारण हम धर्ती पर कई पेड़ पवधों को लुप्त होते देख रहे है पिल्ललू युगरत्न स्रीवास्व प्रस्ताविंचिन नालगवा प्रष्ण नेडू मनं कनमरगवत्वुथुन्न कुन्नी रकाला मुख्कलू चेट्लनू चेजार्चुकुने स्थितिलो उन्नामू वातावर्ण कालुष्यम वलना वर्षालु समयानिकी कुरवक पोडम अनावुरिष्टी एरपड़म वलना इला जरुगतुन्दी। हिमालाई और अन्य बर्फीले प्रांतों का बर्फ विगल कर प्रशान्त महासागरों का स्तर बढ़ रहा है। इसके कारण धर्ती तीन चौथाई से भी कम होने की संभावना है। युगरत्न स्रीवास्तव रस्ताविंचिना ऐधव समस्या। स्तिरंगा उन्न महासमुद्राल नीटिमट्टम पेरगुतू पोत्तुन्दी। दीनिकी कारणम वातावरण कालिशं पेरिगी। हिमालयाललो मरियू दुरुव प्रांताललोनी मंचु करिगी। आ नीरु समुद्राललो चेरुतुन्दी। दीनि वलना मानवोलु निवसिंचे भूभागम। समुद्र पुन्डिटि लो मुनिगे मुपु पुपु पुन्ची भूणना दी। भचों यही है प्रशान्त महासागर। जिसकी विशेष्टा को जानेंगे। सागर मने समुद्र है। पसिपिक उशन को ही प्रशान्त महासागर कहा जाता है। क्योंकि यह सागर अन्य महा सागरों की तुलना में निश्चल और स्तिर रहता है इसलिए इसे प्रशांत महा सागर कहते है प्रशांत महा सागर और हिंद महा सागर मिलकर भी नहीं मिलते इसका मतलब है कि इनका पानी एक दूसरे से कभी नहीं मिलता है क्योंकि रंग अलग होत इदे प्रशांत महासागर पसिपिक महासमुद्रानी प्रशांत महासागर निष्चलमेन महासमुद्रम अनि अंटारू एंदु कंटे मेगता महासमुद्रालतो दीनिनी पोल्चीन अटलैते इदी निष्चलंगानु स्थिरंगानु उन्टुंदी दीनी उद्रती तक्कुवा पसिपिक महासमुद्रम हिंदू महासमुद्रमलो कलसीन पटिकी कलमनटले उन्टुंदी दीनिकी कारणम रिन्नेंटी नीटियोक का रंगु वेर वेरुगा कनपिस्तुन्दी बचों तीसरे अनुछेद को ध्यान से देखिए क्या हम अपने भविश्च की पीडी को एही देने जा रहे हैं बिल्कुल नहीं हमारे पूर्वजों ने हमें सच और स्वस्त ग्रह दिया था और हम क्या कर रहे हैं हम अपने भविश्च की पीडी को प्रदूशित और बिगडी हुई धर्ती देने जा रहे हैं क्या ऐसा करना ठीक है सोचो ध्यान लगा कर सोचो बच्चों युगरतना स्रीवास्तव सम्युक्त राश संग में जोरदार भाशन के द्वारा सभा में उपस्तित सज्जनों का ध्यान अपनी ओर आकृष्ट करते हुए कहती है कि हमारे पूर्वजों ने हमें स्वस्त और साफ परियावरन विरासत के रूप में दिया लेकिन हम अपनी अग्ण्यानता और लापरवाही के कारण अमूल्य परियावरन को बिगाड रहे है हमारे पूर्वजों ने हमें जो स्वच्च और स्वस्त ग्रह दिया था वह पेड़ पवधों और घने जंगलों से हरा भरा था हमारे करतूतों से परियावरन प्रदूशित होता जा रहा है हम अपने आगामी पीडी को प्रदूशित और भिगडी हुई धर्ती देने जा रहे है ऐसा करना उचित नहीं है हमें इस मुद्धे पर ध्यान लगा कर सोसने की आवश्यकता है पिल्ललू युगरत्न स्रीवास्तो अयक्यराज्य समितिलो गंभीरमयन उपन्यासं द्वारा सबकु हाजरैन सज्जनुला दुष्टिनी आकर्षिस्तू प्रस्निस्तुन्न दी मना ऊर्वीकुलू मनकु शुब्रमयन आरोग्यकरमयन भूग्रहाननी वारसत्वंग अन्दिन्चारू वारिच्चिन धरनी चेटलू छेमलू दटमयन अरन्यालतो सस्षस्यामलंग उण्डेदी कानि मनम् मना अग्ण्यानम् अलसत्वं तो वातावरणानी कलुषितम चेश्यामू अभिवरिद्धी पेरुतो वाटिनी अन्तमों निंची कलुषितमयन भूग्रहाननी मना भवशत्त तरालकु इवबोतु नामू मनम इलाचेटम नियायमा वकसारी बाध्यतकला विक्तुरुगा आलोचिंच वर्सिन अवसरम उन्दी बच्चों अगेले अनुच्छेद को ध्यान से देखिए आदरनी सभाजनों अब समय आगया है कि हम कुछ कदम ठायें हमें अपनी धर्ती बचानी होगी अपने लिए ही नहीं बलकि भौश्य के लिए भी बच्चों इस धर्ती पर बढ़ने वाले परियावरन प्रदूशन का निवारन करने के आशेई से युगरतना श्रीवास्तव सम्युक्त राष्ट संग में प्रभावोत पादक भाशन देते हुए बैठक में उपस्तित सदस्यों से काती है कि आदरनी सभाजनों अब हम अपनी धर्ती को परियावरन प्रदूशन से बचानी है तो कुछ आवश्यक निर्णई लेना है यह अपना दाईत्व है यह निर्णई अपने रिये ही नहीं बलकि अपने भोश्य की पीडियों के रिये भी हितकारी है पिल्ललू इभूमिपै पेरुवुतुन्न वातावरन कालुश्याननी अरिकट्टालन आसियम्तो युगरतना स्रीवास्तो आयक्यराज्य समित्तुलो उत्तेजजनकमैन उपन्यासमिस्तु अंटुन्नदी गवरवनी युलैना सभिकुलारा इप्पुडु मनम वातावरन कालुश्यानिकी गुरवतुन्न मना भूमातनी कापाडुकोवालन्टे कुन्नी निर्णैयालु तीसकोवलसिना अवसरम उन्दी इए निर्णैयालु तीसकोवडम मना वाध्यता इए निर्णैयालु मनके खादु मना भूशत तरालकुकुडा मेलुचेयुनू बच्चों अगले अनुच्छेत को ध्यान से देखिए यह काम यहाँ नहीं होगा तो कहां होगा अब नहीं होगा तो कब होगा हम नहीं करेंगे तो कौन करेगा बच्चों भारत की लाडली युगरतना स्रीवास्तव परियावरन प्रदूशन से धर्ती को बचाने हेतु कई इरादों को दिल में ठान कर सभा में उपस्तित नेतावों से कहती है परियावरन प्रदूशन को रोकने का काम सम्युक्त राश्च संग में नहीं होगा तो कहां होगा अब नहीं होगा तो कब होगा हम नहीं करेंगे तो कौन करेंगे क्योंकि सम्युक्त राश्च संग की स्थापना ही मानों के जीवनस्तर को सुधारने के लिए हुई है भारत मात मुद्धु बिड्ड आयना युगरतना स्रीवास्ताउ वातावर्न कालिष्यमु बारिनुण्डी भूमिनी कापाडालने निन्नैयानी मनसुलो बलबर्चुकुनी सबकु हाजरैना विबीध देशाधी नेतलतो अंटुन्नदी वातावर्न कालिष्याननी अरिकट्टे पनी आयक्य राज समुदि लो चेकपोते मरी एक्कड चेस्तारु इपनी इपacaktुड अवग्वकपोते एप्पुड आव्तुन्दी इपनी मनम् चेकंपोते यवरु चेस्तारु आईके राजिसमती योक्क स्थापना प्रपंचा मानावाली योक्क जीवन प्रमाणालू पेंचुट कोरके जर्गिन्दी कदा। बचों इन अनुच्छे दों में आये हुए नये शेब्दों के अर्धों को जानीये। इपाठम लो वुच्चिन कुरत्त पदालकु अर्धालनू तेलिसकुन्दाम। शब्दार्ध अर्धालू, मीनिंग्स, पहली बार, मुदटि सारी, फस्ट टैम, मजबूर करना निस्साहियुनि शेवटा, टु मेक हेल्पलेस, सवाल, प्रेश्टा, क्वेश्चन, सोचना, आलोचिन्चुटा, टु थिंक, लाडली, मुद्धु बिड्डा, डीयर, भाषन, उपन्यासं, स्पीच, पिघलना, करगुटा, टु मेल्ट, भालू, एलुगुबंटी, बीयर, कगार, बुरुजु, अंचु, टर्रेट, लुप्तु होना, कनुमरुगवटं, मिस्सिंग, स्तर, स्तिती, पुजीशन, पीढी, तरमु, जेनरेशन, प्रदूशन, कालुश्यम, कुल्यूशन, पूर्वज, पूर्विकुलू, अंसिस्टर्स, स्ध्यान, स्रध्धा, केर, इरादा, निननयमू, डिसीजन, बच्चों, इस तरह, तेरह वर्ष की भारत की लाडली युगरतना स्रिवास्तो, पहले बार सम्यक्तु राष्ट संग की सभा में, उपस्तित होकर, परियावरन प्रदूशन को रोकने के आशे से, अपने जोरदार भाशन से, अपने दाईत्व को याद करते हुए, सब को स सोचनेपर मजबूर कर्दी, इविधंगा, पदमूरु समस्राल भारत मात मुद्धु बिड्ड, युगरतना स्रीवास्तो, मोदटिसारी, हैक्केर्याज्य समितिलो, जनुक्तु ना सदस्सुकु हाजरै, वातावरना कालुश्यान्नी, निवारिंचालाने संकल्पंतो, त बचों, इस सत्र के लिए इतना पाट काफी है, लगता है मुझसे पढ़ाए गया पाट आपको समझ में आया होगा, अगले सत्र में सेश पाट को पढ़ेंगे, बचों ध्यान में रखिये, घर पर ही रहे, सुरक्षित रहे, धन्यवाद